हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका मनपसंद YouTube channel Hazra gardening tips. दोस्तों, आपके सामने एक वीडियो लेकर आया है। इस वीडियो में आपको दिखाएगा आपका घर घर में जो Fruit plants या Perennial plants है, उस प्लांट से कैसे कलम के जरिए नया प्लांट्स तैयार कर सकता है। तो दोस्तों, आपका ये वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और हमारा ये वीडियो एंड तक देखते रहिएगा। हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए आपको दिखाता है आपका घर का पुराना प्लांट से आपका नया प्लांट्स कैसे तैयार करें, उसका कलम कैसे बनाए। तो चलिए दोस्तों दिखाता है। Thank you. दोस्तों आपको दिखा रहा है पहले प्लांट्स का स्टेम कैसे आप काटता है। देखिए, चाकू से या किसी से उसका ऊपर का जो छीला है ऐसे राउंड करके काट दीजिए। फिर उसको काट के काटने के बाद ऐसा छीला को हटा दीजिए। हटाने के बाद मिडिल का जो हार्ड स्टेम है वो निकल आएगा। फिर स्टेम के ऊपर थोड़ा सा छीला रहेगा तो उसको आप हटा के थोड़ा फ्रेश कर दीजिए। देखिए हम जैसा आपको दिखा रहा है ऐसा फ्रेश कर दीजिए। ऐसा फ्रेश करने से आपका यहाँ से जो रूट आएगा ये अच्छी तरह आएगा। देखिए ऐसा काट दीजिए। ऐसा काटने के बाद इसको आप एक दिन के लिए इसको रख दीजिएगा। रखने से ऐसा थोड़ा जो इधर का ऊपर ऊपरी भाग है वो थोड़ा ड्राई हो जाएगा। फिर उसके बाद हम उसको रूटिंग हार्मोन लगा के उसको गुटी बनाएगा। एक कलम बनाने के लिए रूटिंग हार्मोन लिया है। इस हार्मोन दो तीन तरह ग्रेड में मिलता है, वन टू थ्री ऐसा ग्रेड में मिलता है। जो दो नंबर में मिलता है वही ग्रेड आप ले लीजिएगा। इसमें क्या है, जो सेमी हार्ड या हार्ड वुड स्टेम के लिए दो नंबर अच्छा रहता है, तो आप दो नंबर ग्रेड वाला रूटिंग हार्मोन यूज़ करेगा। ठीक है दोस्तों, हम उस रूटिंग हार्मोन को थोड़ा गोल लिया है लिक्विड करके, ऐसा लेके उसको जहाँ से कटिंग किया था उसको चारों तरफ लगा रहा है। देखिए ऐसा लगा दीजिए। लगाने के बाद आधा घंटा एक घंटा रख दीजिएगा। जो ऐसा वो हार्मोन थोड़ा ड्राई हो जाएगा, फिर आपने उसके ऊपर कलम बनाएगा। ठीक है दोस्तों, हम ये कलम बनाने के लिए ये जो मिट्टी का गुल्ला बनाया है, इस गुल्ला बनाने के लिए हमने दो आइटम लिया है। जैसा ये है प्लेन गार्डन सॉइल और ये है वर्मी कंपोस्ट। तो हम दोनों आइटम इस रेशियो में ले रहा है। गार्डन सॉइल ले रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट और वर्मी कंपोस्ट ले रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये दोनों मिक्स कर लिया है अच्छी तरह। मिक्स करने के बाद इसके साथ थोड़ा वाटर ऐड करके इसको ऐसा गुल्ला बनाया है, ठीक है। ज़्यादा टाइट भी नहीं करेगा, ज़्यादा ढीला भी नहीं करेगा, ऐसा ही गुल्ला बनाएगा। फिर इस गुल्ला से एक कलम बनाएगा। तो चलिए दोस्तों, फिर दिखता है कैसे कलम बनाता है। कैसे कलम बनाता है। हमने पहले इस स्टेम को कैसे काट के रूटिंग हार्मोन लगा दिया था। अभी ये रूटिंग हार्मोन ड्राई हो गया। फिर उसके बाद हम कलम तैयार कर रहे हैं। तो देखिए, ये मिट्टी का गुल्ला बनाया था। ये मिट्टी का गुल्ला हम आधा आधा कर रहे हैं। आधा करने के बाद जहाँ रूटिंग हार्मोन लगाएगा उसके ऊपर हमने ये थोड़ा टाइट करके लगा दिया। ऐसा इसको थोड़ा टाइट कर दीजिए। टाइट करने के बाद प्लास्टिक से उसको हम टाइट करके बांधेगा। देखिए कैसे हम बांधता है। एक प्लास्टिक लीजिए, ज़्यादा हार्ड प्लास्टिक नहीं लीजिएगा, सॉफ्ट सॉफ्ट प्लास्टिक लीजिएगा। उसमें आप जो कलम बनाएगा वो थोड़ा टाइट होगा, ज़्यादा ढीला नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए हम कैसे बांधता है। प्लास्टिक को पहले थोड़ा अच्छी तरह उसके ऊपर लिपट दीजिए। उसके बाद रस्सी से जो नीचे का जो पोर्शन है इधर आप थोड़ा टाइट करके पहले बांधिए। देखिए हम कैसे बांधता है। ऐसा टाइट कर दीजिए, नीचे अच्छी तरह टाइट कीजिए। फिर इसका जो ऊपरी भाग है इसको आप ऐसा करके अच्छी तरह करके थोड़ा टाइट करके इसको पका लीजिए। दो बार पकने के बाद इसके ऊपर फिर टाइट करके इसको बांध दीजिए। देखिए दोस्तों, कितना टाइट हो गया। ऐसा टाइट रहेगा तो इसके अंदर ज़्यादा पानी नहीं आएगा, ये गुटी अच्छा रहेगा। तो आपको थोड़ा टाइट नहीं होगा, आप मिडिल से फिर एक बार यहाँ से रस्सी बांध सकता है, और नहीं तो ऊपर और नीचे दोनों टाइप बांधेगा तो चला जाएगा। तो दोस्तों हमारा ये कलम तैयार हो गया। और पंद्रह बीस दिन या एक महीना बाद जो स्टेम जैसा है, कुछ कुछ में एक महीना लगता है, कुछ में डेढ़ महीना लगता है, कुछ में पंद्रह बीस दिन में भी रूट आ जाता है। तो एक महीना बाद जब रूट आएगा, आप प्लास्टिक के बाहर से थोड़ा थोड़ा रूट देखने लगेगा। तो जब रूट देखने लगेगा उसके बाद आप यहाँ से स्टेम काट लीजिएगा। जैसा ये स्टेम है, ये स्टेम है, इसके नीचे से यहाँ से काट लीजिएगा।
लगाने के काटने के बाद उसका पॉट में अलग से लगा दीजिए, आपका घर में नया प्लांट्स, एक Fruit plants या Perennial plants तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये नींबू का प्लांट्स है, पाती नींबू है। आप पाती नींबू, मौसम्बी, कमला, बाताबी सभी प्लांट्स का आप ऐसा कलम बना सकता है। जैसा इसका स्टेम है, जो स्टेम पेंसिल जैसा होगा, इसी स्टेम से आप कलम बनाएगा तो कलम अच्छा होगा। ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए, ज़्यादा मोटा भी नहीं चाहिए। इस तरह स्टेम होने से उसका कलम अच्छा बनता है। देखिए दोस्तों, जैसा आप Perennial plants है, कामिनी है, ये फाइकस है, ये लेमोनिया है, इसी सभी का आपने कलम बना सकता है। ये चेरी है, ये जूनिपरस है, ये सब का आपने कलम बना सकता है। और दोस्तों ये guava, इसका हम कलम बना के आपको दिखाया है। देखिए ऐसा गुटी बनाया था। तो दोस्तों अब एक महीने बाद जब रूट आ जाएगा तो अब इसको काट के फिर नया प्लांट तैयार कर सकता है। देखिए दोस्तों, हमने इसका एक महीना पहले इसके कलम बनाया था, देखिए गुटी बनाया था, इसका रूट आ गया। फिर यहाँ से काट के हम इसको पॉट में लगाएगा तो नया प्लांट तैयार हो जाएगा। फाइकस बनाया था, इसका भी रूट आ गया, इसको हम काट के फिर पॉट में लगाएगा। तो आप भी ऐसा घर में नया प्लांट तैयार कर सकता है कलम के ज़रिए। ठीक है दोस्तों, हमारा ये वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you दोस्तों।